हेलो केस बेलकम तू माई चैनल सीफ़ार चीकू गरतांत्र दिवसपर भाशार आज के इस बिशेश शुब दिन के लिए यहां उपस्तित सभी गर्मानों वेक्तियों सिच्छगाड बिध्यारतियों और मेरे सैपाटियों को सुपरभार आज हम सभी भारत का भात्तरवां गरतांत्र दिवस मनाने के लिए इकठा हुए है सौर पर्थम मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप सभी लोगों ने मुझे इस शुब दिन पर यह मौका दिया कि मैं गरतंत्र दिवस पर आपके सामने अपने विचार रख सको चार लाइनों से मैं अपने भाशा की शुरुवात करूँगा लेकिन उससे पूर्व आप सभी को गरतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाईया काटों के वीच फूल खिलाएंगे धर्थी को हम स्वर्ग बनाएंगे आओ सब को गले लगाएं मिलकर हम सब गरतंत्र दिवस मनाएं आज का दिन उन देश भक्तों के त्याग तपस्या शौर और बलिदान की अमर कहानियों को याद करने का दिन है जिनके कारान हम गरतंत्र इस्तापित कर सके सताप्तियों की गुलामी के उपरांद हमने 15 अगस्त 1947 को अजादी पाई देश के सौतंत्र होने के डाई वर्ष पश्याद यानि 26 जन्वरी 1950 को देश के कणधारों ने भारत के नवीन समिदान को लागू किया तभी से 26 जन्वरी 1950 के दिन को हम सभी गरतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं इसी दिन हम पूर्ण रूप से स्वाधीन हो गए और लाड माउंट बेटन गवर्नर्स जनर्र के इस्थान पर डॉक्टर राजेंद परसाद हमारे राष्ट के पर्थम राष्पती बने कर खड़े हो गए यह बहुत शर्म की बात है अजाजी के लगबग सतर वर्सों के बाद भी हम अपराद ब्रस्टाचार और हिंसा जैसी समस्थाओं से जूज रहे हैं ये सभी को भली भादी मालूम है आज हमें फिर से एक बार साथ मिलकर अपने देश से इन बुराईयों को बाहर निकाल फेकना है जैसे कि 173 से नानी नेताओं ने अंग्रेजयों को हमारे देश से बाहर निकाल फेकना था हमें भारत देश को फिर से मातमा गांदी, भगस से, चंदर शेखर आजाद, लाला लाच बतराय, सरदार बल्लबाई पटे और लाल बाहर दो सास्त्री जैसे इन 183 से नानियों के सपनों का भारत बनाना होगा क्योंकि दोस्तों बतन हमारी शान है, बतन हमारा मान है, हम उस देश के वासी हैं जिसका नाम हिंदुस्तान है अंत में आप सभी को मैं फिर से धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने मुझे आपके समक्च गरतंतर दिवस के इस पाउन उसर पर अपने शब्द रखने की अन्मति दी एक बाद फिर से आप सभी को गरतंतर दिवस की हार देख सुख काम नाए धन्यवाद जै हिन जै भारत बंदे मात्रब भारत माता की जै